Good morning students. बच्चों, हम कल चैप्टर फाइव में चेस्ट तक पढ़ चुके थे। आज हम इसके आगे की रीडिंग करेंगे। चलिए रीडिंग करते हैं। आप Science की सब बच्चे Science की बुक खोलें और चैप्टर फाइव में आए। चैप्टर फाइव में सबसे पहले जो चेस्ट तक हमने कर लिया था, फर्स्ट पेज की रीडिंग कर ली थी। आज हम करेंगे हैंड्स से रीडिंग। हैंड्स, हैंड्स क्या होते हैं? हमारे हाथ। हैंड्स किसे कहते हैं? हाथ। We have to hands, हमारे दो हैंड्स होते हैं एंड टेन फिंगर्स और दस उंगलियां होती हैं। We use them to catch और lift the things and do different works. हम उन्हें किस लिए यूज़ करते हैं? चीज़ों को उठाने के लिए और बहुत सारे कार्य करने के लिए। We should cut the nails of fingers time to time. हमें जो है अपने nails time to time cut कर लेने चाहिए, क्योंकि वो गंदे हो जाते हैं, तो इसलिए हमें बार बार उन्हें जब वो बड़े हो जाएं तो उन्हें कट कर देना चाहिए। We should do exercise of wrist and fingers to keep them healthy. हमें अपनी रिस्ट मतलब होता है कलाई और उंगलियों को एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे कि वो स्व-, स्वस्थ रहे। नेक्स्ट is feet. Feet क्या होता है बच्चों? पैरों को कहते हैं feet. The use of feet and their fingers is done for standing, running, walking, jumping and cycling. जो फीट होते हैं वो उनकी और उनकी उंगलियां जो होती हैं वो खड़े रहने के लिए, दौड़ने के लिए, चलने के लिए, जंपिंग मतलब उछलने के लिए और साइकिलिंग के लिए हमारी मदद करती हैं। We should use shoes और स्लीपर्स फॉर सेफ्टी ऑफ देम। हमें अपने शूज़ और स्लीपर्स जो है सेफ्टी के लिए पहनने चाहिए, पैरों की सेफ्टी के लिए। We should walk and run daily in the morning along with exercises and asanas. हमें जो है रोज़ सुबह जो है मॉर्निंग में चलना चाहिए और मॉर्निंग के टाइम में ही हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए और डिफरेंट टाइप के योगा के आसन करने चाहिए। Next heading is ears. Ears क्या होता है बेटा? ईयर्स होते हैं हमारे कान। ईयर्स कान। Ears provide the, ears provide the us the power of hearing. Ear से क्या करते हैं हम? सुनने की शक्ति आती है। The outer part of ears catch sound. जो बाहर का आउटर पार्ट होता है वो क्या करता है? साउंड को कैच करता है from environment and send them into the inner parts of which we hear. और, अ, कान के अंदर हमें जो पार्ट्स हैं उनमें भेजता है सुनने के लिए उस साउंड को। We should not insert any wooden or iron stick into the ears and save them hurt and loud sound. हमें जो है उनके अंदर कोई भी लकड़ी की, जैसे कुछ लोग होते हैं लकड़ी की या तिली से या माचिस की तिली से अपने कान साफ़ करने लगते हैं तो हमें वो यूज़ नहीं करनी चाहिए और अपने कानों को जो ज़्यादा आवाज़ से से चोट नहीं पहुंचानी चाहिए। Next is nose. We smell with the help of nose. हम नोज़ की सहायता से क्या करते हैं? कुछ चीज़ सूंघ सकते हैं। It helps us in breathing. ये हमें सांस लेने में सहायता करती है। It tells good or bad smell. ये हमें अच्छी और बुरी स्मेल दोनों बताती है। We should do pranayama to keep it healthy. हमें जो है बच्चों योग का एक आसन होता है जिसे कहते हैं प्राणायाम, हमें वो करना चाहिए इसको स्वस्थ रखने के लिए। We should not insert fingers or stick into nose. हमें कभी भी नाक में उंगली नहीं डालनी चाहिए और ना ही कोई स्टिक अपनी नाक में डालनी चाहिए। While while eating we should not talk, otherwise food can go into breathing organ. जब हम खाना खा रहे हों तो हमें बोलना नहीं चाहिए, नहीं तो जो खाना है वो हमारी सांस की नली में जा सकता है। तो बच्चों इसकी रीडिंग आज आप करेंगे, कल हम नेक्स्ट पेज की रीडिंग करेंगे।